नमश्कार आप देख रहे हैं Headlines 24 समच्छार चैनल आगे रुख करते हैं आज की खबरों की ओर किसी गडबंदन के 2024 में लोकसभा चुनाव अपने बलबूते पर लड़ेगी जिसके चलते मद्दबरदेश में बहन जी के आदेशा नुसार वा रामजी गौतम सांसत राज्य सभा एवं मुखे प्रदेश प्रभारी के रिदेशन में बसपा सभी 29 लोकसभा सीटों पर चु भावित हो कर विंद शेत्र के कदावर नेता एवं चार वार के विधायक नरायत्रिपार्टी जी अपने सैक्डों सदस्यों के साथ बेस्पी पार्टी के सदस्यता ग्रहड करेंगे और पूर्व सांसत मा बुद्ध सेन पटेल जी अपने समर्थकों के साथ पार्टी के सद यहां जरूएत पड़ेगी ज्रूए जरूर पड़ेगी जब नरायमत्री पाठी जबाएंदर पड़ेगी मिले करें को यह नरायमत्री पंधि दूर्टी चाहिते इति smokes करने वाला था कि ताकत हो नीचेजिक को जैसे मीडिया का सवाल हुआ करता है आपके साथ को 25 अक्टूबर को 25 अक्टूबर को सामको पांच वजी भोपाल से आज तक चैनल से मेरे पास मैसे जाया कि प्रिपाडी जी आपके दल को मानता निर्वाचान आयोगी दे दिया है पच्छी सक्टूबर तक हमारे दल को प्रटल में ब्लाक कर दिया गया है ऐसी तितने पंद्रा दिवस के अंदर कौन चुनाओ लड़ सकता है पंद्रा जिवस के अंदर जब मैं बेटे को चुनाओ लड़ा दिया तो लोग मुझको मेरे हमारे में तो दिल्ली से तवाम पंद्रा दिवस के अंदर कहां चिन जा पाएगा कहां चिन जा पाएगा मेरी पत्मी मुझके बोली कि साथ में नमर में चिनता पोटो देके डाल पाएए कौन बोट देगा आपको कोई चुनाओ जीतने के लिए नहीं लड़ते हैं बिंद के लोगों का विस्वास जीतने क कि आमने अपना पूरा राजनेतिक जीवन समर्पित कर जिया बिंद के पुर्ण में बाढ़ते हैं आप विस्वास की वाज कर रहे हैं लोगों को देहसत भय दर छोटे-छोटे ठेला टप्रा तुमको भाजबा की साथ नहीं हो तो ठेला भी नहीं लगेगा कि वो जो काम कर रहे हैं उसके बारे में सोचू हम तो कांग्रेस के जमाने में कुछ घटना घटी उस घटना में विधाय करेते में पार्टी को छोड़ा और वहां से मैं कोई भाजबा में थोड़ी आए था भाजबा के लोगों गुटने टेक के मुझको लेके गए एक बा इसकाने में तबाम काम हुए हुआ उस जमाने वी ऊंकि इमान लारी की साथ रविए भाधमा में हम गए नहीं थी घटनी काम जरए बासरा दरे दो पार्टी कहां और डो पार्टी का है वह सोच है बंद गुद्धा है बिंध कर माद्ध जो हमारा प्लश प्रतीक चिन गले में धारन किया हूं तो सब कोई जानदाना मैं बोला न कि बिंद जन्ता पार्टी का मैं कहीं किसी बितर कोई पदादिकारी नहीं था बिंद हमारे दिल में है जब तक जीवन है हमारे अपने बाल बच्चों के बहतर भविस्थ के लिए वह लड़ाई पर आया है कि मैंने राजनेतिक जीवन में संपूर्ण समय छेत्र के दिकास के लिए अगरीब लोगों के उठान के लिए कोई कहीं पीडित नहों कहीं कोई कानून व्यस्था के द्वारा प्रताडित नहों यह लड़ाई लगातार लड़ा जहां जातिवाद का जहर का बोल को बाला हो उस जगह हमने जातिवाद से ऊपर उठकर जहां भी हमें प्रीडित मिला कौन बोट दिया कौन वोट नहीं दिया कमी सोचे भी और राजनीत का जो व्यापसाई करन हुआ है उस व्यापसाई करन से भी अपने आपको दूर रखी है आज के दोर में भी हमारे तीन वेटे हैं हमने राजनीत में इसको धंदा व्यापार नमान के सेवा भाव से राजनीत किया और बिंद मुद्दा है और बिंद मुद्दे की लड़ाई हो सकता है हम समझा नहीं पाए लोगों को बिंद हमारा बनना चाहिए लड़ाई जारी रही इसके लिए जो मुझे सब्सक्राइब को अपनी ताकत के साथ काम खरांके दिया वही हमारा सपना की मईयाद देवी धाम है बिंद हमारा बिल्लकुल मैं आज भी दावी के साथ बोलता हूं पेक्षीता है कोई डिप्टी सीम से कुछ नहीं हो जाता है हाई ओवर से कुछ नहीं होता जो वहां की स् जो बोलेगा जेल जाएगा उसको प्रताडित किया जाएगा दंदा व्यापार ठपर कर दिये जाएंगे लोगों के ठेला ठपर हटा दिये जाएंगे गरीब देवी धाम में एक ठेला ठपर हटाए जा रहे हैं जैसे कोई सिंगापूर बन रहों कोई है यह तमाम व्यस्थ जन हिताय की राजनी के लिए फिल से आज नए मुकाम पराया हूं आप सबकी ताकत से माई की उपर वाले से क्रपा से बिन्द में अजबूत हमारे संबादनी पूर्व सांगसर पटेल साव हैं यह तो हमारी डबल ताकत होगी अभी तो अकेले पड़ जाते थे लोग मेडिया बंदू जैसा के आप लोगों को मालूम है का बहुजन समाज पार्टी की राश्ति अद्रच्छा एवं पूर्व मुक्हमंत्री उत्तरपदेश पूर्व सांगसर लोक्षवा राश्षवा जी ने कई वार अपनी प्रेश भारता और टोटर एक्ष के माध्यम से अवगत कराया है का बहुजन समाज पार्टी पूरी ताकत के साथ अपने बलबूते पर चुनाव लड़ रही है उस कड़ी में मर्द प्रदेश में मान ये बैंजी के आदेशन सार बहुजन समाज पार्टी के केंदरी कोडिनेटर और राश्षवा के सांगसर श्री राम जी गोतम जी के निदेशन में बहुजन समाज पार्टी मर्द प्रदेश में भी सभी 29 लोग सवा सीटों पर चुनाव लड़े आज प्रेश बार्दा के माध्यम से आपको ये भी अवगत कराना चाहता हूँ आदनिया भेन कुमारी मायवति जी दाश्टिद्ध चिबस्पायम पूर मुख मंतरी उत्रपदेश जीकि नीती सरोजन हिताय सरोजन सुखाय से प्रभावित होकर बिंद छेत्र के कद्दावर नेता चारवार के पूर विधायक महियर और साथ ही पूर उसांसाद स्री बुद्ध सेन पटैल जी आज बहुजन समाज पार्टी की सरस्ता अपने समर्कों के साथ ग्रेंड कर रहे हैं बहुजन समाज पार्टी अपने परवार में इनको सामिल करते हुए इनका हार देक स्वागत करती है अब नहीं करती है बिल्कुल हो रहा है बहुजन समाज पार्टी अपनी पूरी ताकत से और विचाधारा के साथ सर्व समाज को जोड़ने के लिए काम कर रही है और इसमें खासकर गरीव और अपरकाश के गरीव लोग यह सभी लोग जो कहीं न कहीं पीडित हैं प्रताडित हैं उनके बच्चे बिरोजगार है उनके बच्चों को ती सिच्छा नहीं मिल रही है किसान भी इसमें संबलेत हैं उनकी भी MSP लागू नहीं हो रही है इन सारे इनके हाकतकारों के लिए बहुजन समाज पार्टी जबीन इस्तर पर बूत लेवल पर संगर्स कर रही है और तरके भी दिखाया है उतार चड़ा वाते रहते हैं कभी-कभी कईयों पार्टियों की तीन सो चार सो सीटे हुआ करती आज इनकी कम हो गई है कभी इनकी कम हो जाएंगी पर बहुजन समाज पार्टी अंदोलने वो चलता रहेगा और हमारी स्ताकत भी बढ़ेगी वो बोट अपर्सन भी बढ़ेगा और सीटे भी आगे बढ़े हैं ऐसा हम आपको बढ़े सब्स आपने बहुजन समाज पार्टी में हुआ था राजिंतिक रूट से और वहां मनेवर कासी राम साहत के मितृत में और परंपो जिवाबा साहत की रिचार धारा में हम लोगों ने मद्द परडेश में और विंद छेतर में लुटे पिटे तमाम गरीवों को जोड़ने का काम समाफिए और जोड़ने की वज़े से 91 में लोगों ने रिमा से शांसत बनाया, 90 में विधायक बनाया, 93 में हम खुदी विधायक बने और हमारे साथ ही बने, 96 में हम शांसत बने, फिर अधी 2009 में देवरासिंजी सांसत बने तो हम लोगों ने बहुत काम किया लोगों को जोड़ने का बीच में हम भटक गए थे ये बीजेपी वाले जो है ये गुमराह करते हैं लोगों को ये देश को गुमराह करते हैं समाज को गुमराह करते हैं समाज को तोड़ने का संप्रदाइक भावनाव से लोगों को उठसाने का इन तमाम सारी बातों से आदमी बढ़क जाता है जब समझ में आया कि ये तो समाज को तोड़ने का काम कर रहे हैं तो फिर हमारी अपने पुराने घर में भावजन समाज पार्टी में मानिय अब कहां घटके में जनम हुआ था बहुजन समाज पार्टी में और मरन होगा बहुजन समाज पार्टी में ऐसी खबरों में बने रहने के लिए हमारी चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए